जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी क्लास ट्वेल्व है HP Police Daily Mix GK की। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे एचपी पुलिस एग्ज़ाम के लिए। आपके लिए मिशन 2021 ये आपके लिए रहेगा, जिसमें आपको अपना एग्ज़ाम क्रैक करना है। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको मिलेगी हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। आप बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो, आज की वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में 15 प्लस क्वेश्चन जो हैं वो एच पी जी के के और साथ में आ, हमारे जनरल साइंस और इंडिया जीके के रहेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वीरभद्र सिंह पहली बार मुख्यमंत्री कब बने थे? तो वीरभद्र सिंह पहली बार हिमाचल के मुख्यमंत्री बने थे 1983 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिमला से ये बिलोंग करते हैं और इनके जो बेटे हैं जिनका नाम है विक्रम आदित्य, जो एमएलए हैं, वर्तमान में एमएलए हैं शिमला ग्रामीण के, तो वहाँ के ये एमएलए हैं। और सबसे यंग अगर मैं बात करूँ एमएलए की तो वो हैं वीरभद्र सिंह जी के बेटे जिनका नाम है विक्रम आदित्य। और अगर मैं सबसे बुजुर्ग की बात करूँ तो एमएलए कौन है, तो उनका नाम है वीरभद्र सिंह। नेक्स्ट वन है, हमीरपुर का ताल नामक स्थान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हमीरपुर में एक ताल नामक जगह है जो कि प्रसिद्ध है भेड़ प्रजनन के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमीरपुर से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊं। हम अगर मैं बात करूं एनआईटी की, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो कि हमारा स्थित है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। सैनिक स्कूल एकमात्र हिमाचल का ये स्थित है सुजानपुर टिहरा में, जो कि पड़ता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद हमारा रेडियो स्टेशन है जो भी हम जो कि है हमारा डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। उसके बाद हमारा एच पी एस एस सी, जिसके द्वारा सारे के सारे मोस्टली हिमाचल के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं। Himachal Pradesh staff selection commission, ये भी हमारा स्थित है हमीरपुर में और इसकी स्थापना हुई थी 1998 को। नेक्स्ट वन है, मेजर कैनेडी ने शिमला में पहला पक्का मकान कब बनाया गया था? तो मेजर कैनेडी के द्वारा शिमला में सबसे पहला पक्का मकान बनाया गया था 1822 ईस्वी में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, भारत का प्राचीनतम संगीत यंत्र क्या है? तो सबसे पुराना संगीत यंत्र है पूरे भारत का, उसका नाम है वीणा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और संगीत यंत्र से मैं आपको बताऊं, जो बांसुरी है वो एकमात्र ऐसा संगीत यंत्र है जिससे सारे की सारी धुनें जो हैं, या फिर मैं बात करूं सारे के सारे जितने हमारे पास म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, उनसे उनकी टोन जो है वो बजाई जा सकती है। नेक्स्ट वन है, सियाचिन जाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है? तो सियाचिन जाने वाले पहले प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह। और मैं वर्तमान के प्रधानमंत्री की बात करूं तो उनका नाम है नरेंद्र मोदी। मनमोहन सिंह से आपको एक और फैक्ट याद रखना है, मनमोहन सिंह एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो कि आरबीआई के, जो कि आरबीआई जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उनके गवर्नर भी रह चुके हैं। आरबीआई के एकमात्र ऐसे मतलब गवर्नर है जो कि भारत के प्रधानमंत्री भी रहे हैं, उनका नाम है मनमोहन सिंह। नेक्स्ट वन है, भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है मुंबई को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मुंबई को एक और अनदर नेम के नाम से जाना जाता है, भारत का हॉलीवुड जो है वो भी मुंबई को ही जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो world water day, water day जो है ये पूरे विश्व में मनाया जाता है 22 मार्च को। डेज से रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम से बनते हैं और डेज में आपको जनवरी से लेके पूरे के पूरे दिसंबर तक डेज आपको जो है वो लर्न होने चाहिए। नेक्स्ट वन है, पानी का पीएच मान क्या होता है? पानी का पीएच मान जो है वो होता है सेवन। पीएच की बात करूँ तो पीएच का मतलब होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। जो इसकी डिस्कवरी की थी वो की थी एसपी सारेंसर ने। एसपी सारेंसर ने इसकी डिस्कवरी की थी। और पीएच की मैं बात करूं तो पीएच में हमारे पास एक स्केल होती है जो कि हमें बताती है कोई चीज़ एसिडिक है या बेसिक है। ये ज़ीरो से लेके फोर्टीन तक की ये हमारे पास स्केल है, बीच में इस यहाँ पे सेवन है। अगर कोई वैल्यू हमारी ज़ीरो और सेवन के बीच लाई कर रही है तो उसको एसिड बोला जाता है। कोई वैल्यू सेवन और फोर्टीन के बीच लाई कर रही है उसको बेस बोला जाता है। अगर किसी चीज़ की वैल्यू परफेक्ट सेवन है तो उसको न्यूट्रल बोला जाता है, जिसको उदासीन के नाम से हम जानते हैं। सो, ये थी सारी की सारी पीएच की जो हमारे पास इंपॉर्टेंट डिटेल है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ पानी और नमक का पीएच क्या होता है, तो दोनों का पीएच होता है सेवन, मतलब कि पानी और नमक जो है वो हमारा न्यूट्रल होता है। नेक्स्ट वन है, रंगनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? मैं रंगनाथ मंदिर हिमाचल की बात कर रहा हूँ, तो ये हमारा स्थित है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। बिलासपुर से एक और बात आपको मैं बता दूँ, बिलासपुर में हिमाचल का एकमात्र एम्स बन रहा है जो कि पूरे हिमाचल में काफ़ी अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करवा करवाएगा हमें हॉस्पिटल से रिलेटेड। तो एम्स जो है ये बिलासपुर के कोठीपुरा नामक स्थान में बन रहा है। बिलासपुर से आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है, बिलासपुर के रहने वाले हैं हमारे जो विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है, राजनीतिक दल है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, उनके जो अध्यक्ष हैं, सेंटर के अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा जी, ये जो हैं ये हमारे बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर से। अगर मैं बात करूं हिमाचल के जो वर्तमान के हमारे बीजेपी के अध्यक्ष हैं तो उनका नाम है सुरेश कश्यप। नेक्स्ट वन है, बैजनाथ के शिव मंदिर से प्राप्त शिलालेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो बैजनाथ के शिव मंदिर जो है वहाँ पर जो शिलालेख लिखे गए हैं ये लिखे गए हैं शारदा लिपि के। नेक्स्ट वन है, the Hima the great Himalaya national park को कब अंतर्राष्ट्रीय धरोहर का दर्जा दिया गया? मतलब इसको जो है The great Himalaya national park जो है हमारा डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है। इससे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए मैं यहाँ से बनाता हूँ। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जो है ये हिमाचल का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। फर्स्ट आपका ये हो गया, दूसरा ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है और तीसरा ये है हमारा कि इसे जो है वो अंतर्राष्ट्रीय धरोहर मतलब कि बर्ड हेरिटेज साइट में से ऐड किया गया था 2014 में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर बनते हैं। नेक्स्ट वन है किन्नौर का मुख्यालय क्या है। ये क्वेश्चन आपके एचआरटीसी एग्ज़ाम में भी पूछा गया था, जो हमारा 2020 का एचआरटीसी कंडक्टर का एग्ज़ाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एचपीएसएससी या फिर मोस्टली जितने भी अदर कैटेगरी के एग्ज़ाम होते हैं उन्हीं से रिलेटेड आपके लिए मैं क्वेश्चन यहाँ पे लेके आता हूँ। तो किन्नौर का मुख्यालय जो है वो है हमारा रिकांगपिओ। काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, कई बार ऑप्शन कल्पा रिकांगपिओ आता है तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रिकांगपिओ ही रहेगा। नेक्स्ट वन है हिमाचल प्रदेश के कितने प्रतिशत भूमि पर खेती की जाती है। तो हिमाचल में टोटल परसेंटेज की बात करूँ कि कहाँ कितने पर जो सिर्फ और सिर्फ कृषि की जाती है तो वो है इलेवन प्रतिशत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है सतलुज नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है। तो सतलुज नदी जो है ये हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है। मुख्य रूप से पांच नदियां हिमाचल में बहती हैं और सतलुज नदी सबसे बड़ी नदी है। जल घनत्व के हिसाब से बात करूं तो चिनाब हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है और सतलुज जो है ये निकलती है राक्षस ताल झील, जिसको कि मानसरोवर झील के नाम से भी बोलते हैं, और ये पड़ता है हमारा तिब्बत में। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन वीडियो का, किन्नर कैलाश पर्वत का संबंध किस भगवान से है। तो किन्नर कैलाश पर्वत जो है जो कि हमारा किन्नौर में पड़ता है, इसका संबंध है हमारा भगवान शिव जी से, भोलेनाथ से ये संबंधित है हमारा कैलाश पर्वत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कैलाश पर्वत की हाइट क्या है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो ज़रूर करें। आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करना है Vijaypath Defence Education की तरफ से, जिसमें डे टू डे के current affair, PDF, study material, HPG के नोट्स और साथ में आपको जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है, वो भी बिल्कुल free of cost. So video के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। आप अपनी तैयारी घर बैठे ही हमारे साथ कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है। आप हमें आपका हिमाचल पुलिस का जो ये बैच रहेगा वो रहेगा आपके लिए मिशन 2021। इसमें आपको अपना एग्ज़ाम क्रैक करना ही करना है, आपको जॉब लेनी ही लेनी है। सो अपना एडवांस बैच आप स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ।
तब तक कि आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और अगर आपने हमारी अभी तक पिछली वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके या फिर आई बटन के ऊपर क्लिक करके आप हमारी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जो कि HP police daily mix GK की रहेंगी। आप उसको ज़रूर देखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।